मूवी की शुरुआत ईयर 1956 में होती है, जहां हमें एक टेलर शॉप दिखाई जाती है जिसका मालिक लियो नाम का बंदा है, जो कि गजब का टेलर है। पर जब लियो सूट की कटिंग कर रहा था तब कुछ लोग बारी बारी से शॉप में आकर मेल बॉक्स में अपने मेल्स डाल रहे थे, जिन पर लियो बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रहा था। तो हमें पता चलता है कि शिकागो के इस नेबरहुड को रॉय बोयल नाम का गैंगस्टर रूल करता है। तो उसका गैंग लियो की शॉप को एक सीक्रेट स्टैश हाउस की तरह यूज करता है, जहां पर बोयल गैंग के मेंबर्स अपने दिन भर की कमाई इस बॉक्स में डिपॉजिट कर देते। यानी लियो की शॉप में लगे इस मेल बॉक्स से बोयल गैंग का डर्टी मनी सर्कुलेट होता है। तो शाम को फ्रांसिस और रिची नाम के गैंगस्टर लियो की शॉप आ जाते हैं, जो मेल बॉक्स को खोलकर सभी एनवलप्स को चेक करने लगते हैं। पर तभी फ्रांसिस को एक स्पेशल एनवलप मिलता है जिस पर एक अजीब सा सिंबल था। तो इसे देखकर फ्रांसिस सीरियस हो जाता है, जो इस बारे में रिची को भी इन्फॉर्म कर देता है, क्योंकि रिची असल में क्राइम बॉस रॉय का बेटा है। तो वो भी इस सिंबल को देखकर सीरियस हो जाता है, जो लियो को इस रूम से बाहर कर देता है। तो लियो शॉप की असिस्टेंट मेबल के पास जाकर बैठ जाता है। तो मेबल लियो से पूछती है कि आप इन गैंगस्टर्स को अपनी शॉप यूज करने क्यों देते हो। तो लियो मेबल को समझाता है कि बोयल गैंग वाले मेरे बेस्ट कस्टमर्स हैं। तो मेबल लियो से बोलती है कि ये जगह काफी खतरनाक है और मैं ये जगह छोड़कर लंदन शिफ्ट होना चाहती हूँ। तो लियो लेडी को एनकरेज करने लगता है। वहीं दूसरी तरफ रिची और फ्रांसिस उस सिंबल को डिस्कस कर रहे थे, क्योंकि ये सिंबल आउटफिट नाम की क्राइम सिंडिकेट का था, जो लगभग अमेरिकन अंडरवर्ल्ड को रूल करती है। तो अब ये लोग इस बात से काफ़ी परेशान हैं कि आखिर इतनी बड़ी क्राइम ऑर्गेनाइजेशन ने उन्हें कांटेक्ट क्यों किया है। तो डिस्कशन पूरा होने के बाद रिची और फ्रांसिस यहाँ से जाने लगते हैं। तो रिची जाते जाते मेबल को टीज करने लगता है, जिस पर लियो मेबल से कहता है कि बेहतर होगा तुम रिची से दूर रहो, वो अच्छा आदमी नहीं है, उसके साथ तुम बिल्कुल भी सेफ नहीं हो। मगर मेबल लियो की बातों पर ध्यान नहीं देती, जिसके बाद शॉप क्लोज करने का टाइम हो जाता है। तो मेबल शॉप क्लोज करके यहाँ से चली जाती है और लियो शॉप के अंदर ही आराम करने लगता है। मगर देर रात लियो को डोर ओपन करने की आवाज सुनाई देती है। तो ये सुनकर लियो अलर्ट हो जाता है। तो जब वो चेक करता है तब उसे पता चलता है कि मेबल और रिची का शॉप में रोमांस चल रहा है। तो ठरकी ओल्ड मैन इन लोगों पे नजर रखने लगता है। तो लियो को रिची की बात सुनकर पता चलता है कि बोयल गैंग में एक ट्रेटर है जो राइवल गैंग ला फोंटेस को इंफॉर्मेशन लीक कर रहा है। साथ ही रिची को अपना पार्टनर फ्रांसिस बिल्कुल भी पसंद नहीं है, क्योंकि उसके फादर रॉय फ्रांसिस को उससे ज्यादा अहमियत देते हैं, जिस बात से रिची बहुत ज्यादा अपसेट है क्योंकि उसे अब शक होने लगा है कि कहीं उसके फादर गैंग को फ्रांसिस के हवाले न कर दें। और ऐसे ही कई दिन बीत जाते हैं जहां फ्रांसिस और रिची रोजाना अपना कैश रिट्रीव करने आते थे, तो उन्हें लगातार आउटफिट के मेल मिलते रहते हैं जिनमें एक टेप भी शामिल थी। साथ ही लियो को अब तक अंदाजा हो चुका था कि मेबल रिची से शादी करने वाली है, जहां वो दोनों लंदन शिफ्ट होने वाले हैं ताकि वो इस क्राइम से दूर न्यू लाइफ की शुरुआत कर सकें। तो लियो को मेबल के फ्यूचर की टेंशन होने लगती है और ऐसे ही एक रात फ्रांसिस और रिची लियो की शॉप आ जाते हैं, जहां रिची के पेट में गोली लगी हुई थी। साथ ही पुलिस उनका पीछा कर रही थी। तो लियो को ये जानकर डर लगने लगता है क्योंकि वो इस लफड़े में इन्वॉल्व होना नहीं चाहता, मगर फ्रांसिस लियो को फोर्स करता है कि वो कैसे भी करके रिची को इमरजेंसी ट्रीटमेंट दे। तो मजबूरी में लियो उसकी हेल्प करने लगता है, पर इस समय रिची जोर जोर से किच्ची मार रहा था। तो फ्रांसिस रिची से कहता है कि डकराना बंद कर, अगर तूने टाइम पर गोली चलाई होती तो ये सब बिल्कुल भी नहीं होता। तो ये सुनकर रिची बहुत अपसेट है, पर उस पर कोई भी ध्यान नहीं देता। जिसके बाद फ्रांसिस लियो को एक ब्रीफकेस दिखाते हुए बोलता है कि ये सारा लफड़ा इस ब्रीफकेस का है, क्योंकि इस केस में ऐसी इंटेल मौजूद है जिसे पाने के लिए बहुत से लोग बेताब हैं, जैसे कि पुलिस, FBI और इवन राइवल गैंग्स। तो मैं चाहता हूं कि तुम इस केस को कहीं संभाल कर रखो। जिसके बाद फ्रांसिस स्टोर में लगे फोन से अपने बॉस रॉय को कॉल लगा देता है, जहां वो रॉय को सारा इंसिडेंट बता देता है कि जब हम लोग टेप लेकर बेस लौट रहे थे तब हम पर ला फोंटेस गैंग ने हमला कर दिया था, जो कि काफी अजीब है क्योंकि ला फोंटेस गैंग को हमारे बारे में आखिर कैसे पता चला और इवन उन लोगों को इस ब्रीफकेस के बारे में कैसे पता था। जरूर हमारे गैंग में कोई ट्रेटर है जो हमारी इंफॉर्मेशन को लीक कर रहा है। तो रॉय फ्रांसिस से कहता है कि तुम मेरा इंतजार करो, मैं जल्द ही वहां पर पहुंच रहा हूं। तो कॉल कट करने के बाद फ्रांसिस लियो को बताता है कि बॉस रॉय भी यहां पर आने वाले हैं, जब तक हमें जैसे भी करके रिची को जिंदा रखना होगा क्योंकि कोई भी डॉक्टर इसकी हेल्प करने के लिए यहाँ आना नहीं चाहता। तो ये सुनकर लियो फ्रांसिस से कहता है कि मास्टर रिची का बहुत ज्यादा ब्लड निकल चुका है, अगर टाइम पर उनके घाव को बंद नहीं किया गया तो जल्द ही मास्टर रिची मारे जाएंगे। तो फ्रांसिस लियो पे गन तान कर उससे बोलता है कि तुम तो एक दर्जी हो ना, तो चलो रिची के घाव सील दो। जिस पर लियो डरते हुए बोलता है कि मेरे पास घाव सिलने के लिए औजार नहीं है, मगर फ्रांसिस उसे टोटली इग्नोर कर देता है। तो लियो अपना सुई धागा लेकर ही रिची के घाव को सिल देता है, जिससे बेचारे रिची को इतना पेन होता है कि वो दर्द से बेहोश हो जाता है, जिसके बाद फ्रांसिस किसी काम से बाहर जाने लगता है। तो लियो उससे कहता है कि मेरे भाई तुम अगर कहीं जा ही रहे हो तो इस ब्रीफकेस को भी अपने साथ ले जाओ, क्योंकि मैं किसी भी मुसीबत में पड़ना नहीं चाहता। तो फ्रांसिस लियो के सामने केस खोल देता है जिसमें एक टेप मौजूद थी। तो इसे देखकर लियो काफी कंफ्यूज था। तो फ्रांसिस लियो को बताता है कि हमारे गैंग में एक ट्रिपल एजेंट है जो हमारी इंफॉर्मेशन राइवल गैंग के साथ साथ FBI को भी लीक कर रहा है। पर इतना ही काफी नहीं था कि उस ट्रेटर ने FBI के कहने पर हमारे किसी बेस में एक बग प्लांट कर दिया है, जिससे हमारी सारी कन्वर्सेशन इस टेप में रिकॉर्ड हो चुकी है। मगर FBI में आउटफिट का एक मेंबर है जिसने उस टेप की कॉपी बनाकर सीक्रेटली हम तक पहुंचा दी है। तो अब हम इस टेप को सुनकर पता लगाने वाले आखिर वो बग किस जगह पे प्लांट किया गया है, और पॉसिबली टेप को सुनकर हमें ट्रेटर का भी पता चल जाएगा। तो इस टेप का सुना जाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वैसे लियो मैं इस टेप को सुनने के लिए रिकॉर्डर का इंतजाम करने जा रहा हूँ, तो बेहतर होगा तुम मेरी एब्सेंस में इस टेप की हिफाजत करो, वरना मेरे लौटने पर तुम्हारी मौत तो पक्की है। तो ये सुनकर लियो काफी ज्यादा डर जाता है, जिसके थोड़ी देर बाद रिची को भी होश आ जाता है। तो वो लियो का काफी शुक्रगुजार है क्योंकि लियो ने आज उसकी जान बचाई है। तो ये दोनों आपस में बातें करने लगते हैं। तो लियो मजाक मजाक में रिची से कहता है कि मैं ही असल में वो खबरी हूँ जो तुम्हारे गैंग की इंफॉर्मेशन राइवल गैंग को पहुंचा रहा है। साथ ही FBI की भी मदद मैंने ही की थी ताकि वो इस शॉप में बग को प्लांट कर सकें। मगर इस बात पर रिची को भरोसा नहीं होता क्योंकि उसे लगता है कि लियो तो बस उससे मजाक कर रहा है। तो लियो मजाक मजाक में रिची से कहता है कि पॉसिबली फ्रांसिस एक ट्रेटर है, जिस बात पर रिची भरोसा कर लेता है क्योंकि फ्रांसिस तो शक्ल से ही एक ट्रेटर लगता है। साथ ही रिची फ्रांसिस से बहुत नफरत करता है, तो उसके लिए बात मानना काफी इजी था। जल्द ही फ्रांसिस भी यहाँ लौट आता है। तो लियो उसे बताता है कि मास्टर रिची को होश आ चुका है, मगर ज्यादा खून बहने से उनकी दिमागी हालत हिल चुकी है, जो बार बार ये क्लेम कर रहे हैं कि बोइल गैंग में एक ट्रेटर है। साथ ही मास्टर रिची को तुम पर शक हो गया है कि तुम ही असली ट्रेटर हो। तो ये सुनकर फ्रांसिस की पूरी तरह से सनक जाती है, जो रिची के पास जाकर उससे भिड़ जाता है और इसी समय वो ब्रीफ केस नीचे गिर जाता है जो सरप्राइजिंगली बिल्कुल खाली था। तो इन दोनों को एक दूसरे पर डाउट होने लगता है। तो रिची फ्रांसिस पर गन तान कर उससे पूछता है कि तुमने टेप कहाँ छुपाई है, मगर इसी समय लियो थोड़ी सी आवाज कर देता है जिससे रिची का ध्यान भटक जाता है और इस मौके का फायदा उठाकर फ्रांसिस रिची को गोलियों से भून देता है, जिससे बेचारे रिची का हैप्पी बर्थडे हो जाता है। तो यहाँ पर हमें क्लियर हो जाता है कि लियो कोई नॉर्मल आदमी नहीं है, क्योंकि उसने इंटेंशनली आवाज की थी, यानी रिची का मर्डर लियो ने प्लान किया था। पर तभी इन्हें एक कार की आवाज सुनाई देती है तो इन्हें क्लियर हो जाता है कि बॉस रॉय यहाँ पर आ चुके हैं, पर अब तो उनका बेटा रिची मारा जा चुका है। तो ये लोग घबराकर रिची की बॉडी को एक बॉक्स में छुपा देते हैं, जिसके बाद लियो दरवाजा ओपन करने चला जाता है। तो रॉय लियो से अपने बेटे की हालत पूछने लगता है, जिस बात पर लियो कोई भी जवाब नहीं देता। तो रॉय फ्रांसिस से ही सवाल जवाब करने लगता है कि आखिर मेरा बेटा कहाँ है। तो फ्रांसिस झूठ बोल देता है कि अपना इलाज करवा कर रिची यहाँ से जा चुका है, क्योंकि वो जल्द से जल्द टेप लेकर आपके पास जाना चाहता था, तो मुझे लगा कि अब तक वो आप तक पहुंच चुका होगा। तो ये सुनकर रॉय काफी ज्यादा कंफ्यूज है, क्योंकि उसे रिची घर पर या रास्ते में कहीं भी नहीं मिला। तो उसे फ्रांसिस पर डाउट होने लगता है, जो फ्रांसिस को ऑर्डर देता है कि कैसे भी करके मेरे बेटे को ढूंढ कर लाओ। तो फ्रांसिस रिची को ढूंढने के लिए यहाँ से चला जाता है, जिसके बाद रॉय लियो से बातचीत करने लगता है। तो हमें पता चलता है कि रॉय लियो का अच्छा दोस्त है और इवन वो लियो का फर्स्ट कस्टमर भी था। तो बातों ही बातों में रॉय लियो को बताने लगता है कि एल कपोने नाम की क्राइम बॉस ने आउटफिट नाम की ऑर्गेनाइजेशन बनाई थी, जो कुछ ही समय में पूरे अमेरिका में फैल गई, जिसे बड़े बड़े क्राइम बॉस ने भी ज्वाइन कर लिया। और अब आउटफिट अमेरिकन अंडरवर्ल्ड को रूल करती है। पर कुछ समय पहले आउटफिट ने हमारे गैंग को कांटेक्ट किया था, जो हमारे गैंग को भी आउटफिट में शामिल करना चाहते थे, जो हमारे गैंग के लिए बहुत अच्छी खबर थी। मगर आउटफिट ने हमें रिक्रूट करने से पहले एक टास्क दिया था, जिसके तहत हमें अपने राइवल गैंग लाफोंटेस को खत्म करना होगा। पर यह सब सुनकर लियो काफी ज्यादा कंफ्यूज था कि रॉय इस सब के बारे में उसे क्यों बता रहा है। तो रॉय एक कोट की तरफ इशारा करते हुए बोलता है कि मुझे अच्छे से पता है कि ये कोट मेरे बेटे रिची का है, तो अगर मेरा बेटा रिची शॉप से जा चुका है तो उसका कोट यहाँ पर क्या कर रहा है, क्योंकि कोई भी इतना बेवकूफ नहीं हो सकता कि वो दिसंबर के महीने में अपना गर्म कोट पहनना भूल जाए। तो ये सुनकर रॉय का बॉडीगार्ड मंक लियो पर गन तान देता है, जहां ये लियो को फोर्स करने लगते हैं ताकि वो इन्हें रिची की सिचुएशन बता दे। तो हार मानकर लियो इन्हें बताने लगता है कि अगर मैंने रिची की सिचुएशन आपको बता दी तो फ्रांसिस मुझे मार देगा। मगर वो आगे कंटिन्यू कर पाता उससे पहले ही फ्रांसिस यहाँ पर आ जाता है। साथ ही उसने मेबल को भी कैप्चर कर लिया था। तो रॉय फ्रांसिस से पूछता है कि तुम मेरे बेटे के बजाय इस लड़की को यहाँ पर क्यों ले आए हो। तो फ्रांसिस रॉय से कहता है कि यह लड़की रिची की गर्लफ्रेंड है, तो इसे रिची के बारे में जरूर पता होगा, साथ ही ये लड़की पास में रहती है। तो रॉय एज्यूम कर लेता है पॉसिबली रिची मेबल के घर गया होगा। तो रॉय मेबल को टॉर्चर करने की परमिशन दे देता है ताकि वो मेबल के थ्रू रिची की सिचुएशन पता लगा सके। पर इसी समय लियो रॉय से कहता है कि मेबल मेरी बेटी जैसी है, अगर आप उसकी जान बख्श दें तो मैं मास्टर रिची को ढूंढकर ला सकता हूं। पर तभी स्टोर में किसी का कॉल आ जाता है तो लियो रॉय के इशारे पर कॉल पिक करने चला जाता है, जिसके बाद लियो रॉय को बता देता है कि ये कॉल मास्टर रिची की थी जो असल में लाफोंटेस गैंग के बेस के बाहर इंतजार कर रहे हैं। तो रॉय काफी कंफ्यूज होने के बाद भी अपने बेटे की बताए लोकेशन पर जाने लगता है, मगर ये बात फ्रांसिस को पता थी कि रिची तो पहले ही मर चुका है, यानी कि ये ओल्ड फाट झूठ बोल रहा है। तो वो रॉय से कहता है कि मेबल और लियो भरोसे के लायक नहीं है, तो क्यों ना मैं स्टोर में रुककर इन पर नजर रखूं। तो रॉय फ्रांसिस को स्टोर में रुकने की परमिशन दे देता है। तो रॉय के जाते ही फ्रांसिस अपनी गन बाहर निकाल लेता है, जिसे वो मेबल पर तान कर लियो से कहता है कि क्यों ना इस लड़की को मारकर रिची की मौत का इल्जाम इस पर डाल दिया जाए, जिससे हमारी प्रॉब्लम्स सॉल्व हो जाएंगी। तो लियो फ्रांसिस से कहता है कि ये लड़की बहुत काम की है जो हमारी सभी प्रॉब्लम्स को आसानी से सॉल्व कर सकती है। तो ये सुनकर फ्रांसिस काफी कंफ्यूज था। तो लियो उसे बताता है कि इन रियल मेबल ही असली खबरी है जो रिची के थ्रू गैंग की सारी इंफॉर्मेशन निकाल रही थी, जिसे वो लाफोंटेस गैंग को लीक किया करती थी और उसने ही FBI को भी कांटेक्ट किया था, जिन्होंने हमारी शॉप में बग प्लांट कर दिया था। यानी जो भी रिकॉर्डिंग टेप में मौजूद है वो इसी दुकान में रिकॉर्ड की गई हैं। तो ये सुनकर फ्रांसिस की सनक जाती है, जो अब मेबल को मारना चाहता है, मगर अभी भी उसे ये समझ नहीं आया है कि आखिर वो टेप अब किसके पास है। तो लियो फ्रांसिस को बताता है कि वो टेप मैंने छुपाई थी क्योंकि मैं मेबल की जान बचाना चाहता था, मगर अब थोड़ी ही देर में रॉय को पता चल जाएगा कि हम सभी ने उससे झूठ बोला है, तो वो लौटकर हम तीनों को मार देगा। तो अगर हम तीनों को जिंदा रहना है तो रॉय को रास्ते में ही मरना होगा। क्यों ना हम मेबल के थ्रू लाफोंटेस गैंग को इंफॉर्मेशन लीक कर दें कि आखिर लियो इस वक्त कहां पर जा रहा है, जिससे हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो रॉय और रिची के मरते ही तुम बोयल गैंग के हाईएस्ट रैंकिंग मेंबर बन जाओगे, जिससे तुम पूरे गैंग को रूल कर पाओगे। तो फ्रांसिस को ये आइडिया पसंद आ जाता है। तो मेबल लाफोंटेस गैंग को इन्फॉर्म कर देती है कि इस समय रॉय 31 हॉलस्टेड स्ट्रीट जा रहा है। साथ ही वो लाफोंटेस गैंग से टेप रिकॉर्डिंग का सौदा भी कर देती है। जल्द ही लाफोंटेस की लीडर वॉयलेट अपने आदमियों को लेकर यहाँ आ जाती है, जो पैसों के बदले टेप खरीदना चाहती थी। पर लियो उसे इशारे में बता देता है कि एक बैड गाय स्टोर में छुपा हुआ है। तो ये सुनकर बॉडीगार्ड्स अलर्ट हो जाते हैं, मगर फ्रांसिस भी ये बात सुन रहा था। तो वो बाहर आकर वॉयलेट पर गन तान देता है। तो वॉयलेट उससे कहती है कि मुझे पता है कि तुम रॉय के पालतू हो, मगर तुम्हें पता होना चाहिए कि थोड़ी देर पहले मैंने रॉय और उसके बॉडीगार्ड को मौत के घाट उतार दिया है, तो तुम मरने की कोशिश क्यों कर रहे हो। पर इसी समय लियो वॉयलेट से कहता है कि मैडम आपको फ्रांसिस से डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैंने सीक्रेटली उसकी गन से बुलेट निकाल ली थी। तो ये देखकर फ्रांसिस डिस्ट्रैक्ट हो जाता है, जिसका फायदा उठाकर वॉयलेट के बॉडीगार्ड्स फ्रांसिस को गोलियों से भून देते हैं। तो काम खत्म होने पर वॉयलेट टेप लेकर यहाँ से चली जाती है। तो मेबल लियो से कहती है कि हमें जल्द से जल्द ये जगह छोड़नी होगी, क्योंकि बोइल गैंग वाले हमें जिंदा नहीं छोड़ेंगे और शायद आउटफिट भी हमें हंट करने की कोशिश करने वाली है। जिस पर लियो मेबल से कहता है कि कौन सा आउटफिट और कैसा आउटफिट। तो ये सुनकर मेबल काफी कंफ्यूज थी। तो लियो स्माइल करते हुए उससे कहता है कि आउटफिट ऑर्गेनाइजेशन ने बोइल गैंग को कभी कांटेक्ट किया ही नहीं था, उन्हें जो भी लेटर्स आउटफिट से मिल रहे थे उन्हें मैंने ही बॉक्स में डाला था, और रही बात टेप की, वो तो फेक है, क्योंकि रियल टेप तो अभी भी रिकॉर्डर में लगी हुई है जिसमें आज के सभी इंसिडेंट भी रिकॉर्ड हो चुके हैं। तो ये सुनकर मेबल को भी समझ आ जाता है कि बोइल गैंग के खात्मे के पीछे लियो का हाथ है। मगर मेबल को अभी भी लाफोंटेस गैंग से डर लग रहा था, क्योंकि जल्द ही वॉयलेट को भी पता चल जाएगा कि उसे फेक टेप प्रोवाइड की गई है। तो लियो मेबल से कहता है कि फिक्र मत करो, तुम रियल टेप को FBI के हवाले कर दो, बाकी का काम FBI कर देगी, क्योंकि इस टेप में वॉयलेट का भी कन्फेशन रिकॉर्ड है कि उसी ने रॉय और उसके बॉडीगार्ड को मारा है, जो लाफोंटेस गैंग को बर्बाद करने के लिए काफी होना चाहिए। तो ये सब सुनकर मेबल काफी ज्यादा खुश थी। तो हमें पता चलता है कि मेबल का फादर एक गैंग वॉर में मारा गया था, जिसके जिम्मेदार बोइल और लाफोंटेस गैंग थे, जिस वजह से मेबल इन्हें डिस्ट्रॉय करना चाहती थी। तो लियो मेबल से कहता है कि तुम सारे पैसे लेकर ये देश छोड़ दो, क्योंकि तुम हमेशा से ही दुनिया घूमना चाहती थी। तो ये सुनकर मेबल भी काफी खुश थी, जो ओल्ड मैन को पुच्ची देकर चली जाती है। जिसके बाद लियो सूट बूट पहनकर यहाँ से जाने की तैयारी करने लगता है। तो वो स्टोल में तेल डालकर उसमें आग लगा देता है ताकि सभी सबूतों को इरेज किया जा सके। पर फ्रांसिस अभी तक जिंदा था, जो लियो को इंजर्ड कर देता है। तो लियो फ्रांसिस को एक स्टोरी सुनाता है कि पहले मैं भी एक गैंगस्टर हुआ करता था, मगर मेरे बॉस ने मुझे एक दिन ऐसा काम दिया जो मुझे करना मंजूर नहीं था, तो मैं अपना गैंग छोड़कर वहां से भाग गया। जिसके बाद मैंने लंदन शिफ्ट होकर अपनी टेलर शॉप खोली। यकीन मानो उस टाइम मैं बहुत खुश था, क्योंकि मेरे एक सुंदर बीवी थी, साथ ही मेरे प्यारे प्यारे बच्चे भी थे। मगर मेरे प्रीवियस गैंग बॉस ने हमें ढूंढ लिया, जिसने मेरी टेलर शॉप को आग लगाकर मेरे बीवी बच्चों को मार दिया।
जो बात मुझसे हजम नहीं हुई तो मैंने अपने प्रीवियस बॉस और उसके गैंग को डिस्ट्रॉय कर दिया। जिसके बाद मैं शिकागो चला आया, जहां पहले दिन ही मेरी मुलाकात रॉय बोयल से हुई थी, जो मेरे पिछले बॉस की तरह घटिया आदमी था। तो मैंने बोयल गैंग को डिस्ट्रॉय करने का डिसीजन ले लिया था। और बातों ही बातों में लियो फ्रांसिस के गले में अपनी कैंची घुसा देता है, जिससे फ्रांसिस तड़प तड़प कर मर जाता है और अब बोयल गैंग का खात्मा हो चुका है। तो लियो अपना मस्त सा कोट पहनकर शॉप से निकल जाता है। सो गाइस, वीडियो के लिए लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हमें आपका सपोर्ट मिलता रहे। और इसी के साथ वीडियो एंड हो जाती है। सो अभी के लिए good bye, thanks for watching.